बिज्ञान विशय में ध्वनि वाला पाट अध्याय बारा उसका अध्यन करेंगे ध्वनि से आप सब बहुत परचित हैं और हमारे कान ध्वनि को क्या करते हैं सुनते हैं तो ध्वनि क्या है एक प्रकार की उरजा का रोप है द्धनी क्या है उर्जा का रूप है उर्जा के विभित रूप होते हैं तो इस प्रकार हम देखते हैं कि उर्जा का रूप है जो हमारे कानों तक सुनने की संबेदना क्या करती है उत्पन करती है अब ध्वनी का उत्पादानम करते से आप स्कुल की घंटी रोज सुनते हैं हमारी जो मुझे आवाज निकल रही है वो भी ध्वनी है मालो हम एक सौरित्र लेते हैं यह मालो एक सौरित्र है दिवुज इससे हम किसी भी चीज में टकराकर ध्वनी उत्पन कर सकते हैं तो इस प्रकार हम देखते हैं कि यह जो सौरित्र दिवुज हैं यह किसी से भी टकराएंगी जैसे आप घंटे से टकरा सकते हो इस प्रकार यह उर्जा उत्पन करेगा और य द्ध्वनी का जो संचरण है उसमें एक माध्यम की आवश्यक्ता होती है अब माध्यम क्या है माध्यम हवा भी हो सकता है पानी और जैसे धात में लोहा भी हो सकता है हमें लोहा में भी ध्वनी सुनाई देती है अधिकतर ध्वनी का जो संचरण है वो अधिकतर है हवा हमारे चारों और हवा पाई जाती है तो ध्वनी के संचरण के लिए हमें माध्यम की क्या होगी आवश्यक्ता होती है ध्वनी में जो तरंगे एक एक प्रकार की विक्षोव उत्पन होता है विक्षोब मतलब हलचल जो विक्षोब है यही तरंगों के रूप में आगे बढ़ता है तो इस प्रकार माध्यम में एक विक्षोब उत्पनों का विक्षोफ मतलब हलचल और उससे क्या होंगी तरंगे उत्पन होती हैं अब ये जो तरंगे हैं ये जैसे देखिए ये सौरित्र है इसको हम थोड़ा सा हिला रहे हैं तो ये कंपाय मान हो गया क्या हो गया कंपाय तो ये ध्वनी तरंगे हैं आप देखिए ये ध्वनी नत्र और दाब एकास अजाते हैं कभी माध्यमक्रण दूर्चले जाते हैं और ये हवा है यहां पर कौनसा माध्यम मैं न enact some regular in 對不對 और हमारे 44 और हवा ये बेखे पास आजाते हैं' फिर ये दूर चले दाते हैं इसको हम क्या बोलेंगे विरलन तो इस प्रकार यह देखिए संपीडन और संपीडन को हम सी से प्रदर्शित करेंगे और विरलन को हम आर से प्रदर्शित करेंगे यह क्रमशा बनते हैं एक के बाद एक बार संपीडन बनेगा एक बार विरलन बनेगा एक बार संपीडन द्वनी यह कौन सी उर्जा है धनी जो हमें अभी सुनाई दे रही है यह द्वनी उर्जा है अभी अबने पूर्ग में बताया कि धनी संच्टन के लिए माध्यम की आवशकता होती है इसके लिए हम एक प्रयोग करेंगे क्या करेंगे एक प्रयोक उससे सिधध हो जाएगा कि धनी के लिए हमें माध्यम की आवशकता होती है एक हम यह बेलजार लेते हैं करेंट से कर दिया इसके अंदर अभी क्या भरी हुई है शुरू में क्या भरी हुई रहती है हवा शुरू में आरम में लेकिन यहां पर हम एक निर्वाद पंप लगा देते हैं तो हम देखते हैं जब विद्दुधारा यहां करेंट आता है तो यहां पर यह घंटी हमको सुन देती है लेकिन युदि हम और में वनिर्वात वंप से इसके अंदर की हवा लाकर दें नििकाल वे क्या कर दें हवा को हम निकाल दें तो हम देखते हैं कि हमें ये जो विद्दुद घंटी है इसकी आवाज क्रमशे धीरे धीरे कम सुनाई देती है जब पूरी हवा निकल जाती है तो हमको इसकी घंटी सुनाई नहीं देती है इसका कारण क्या है? क्योंकि इसके अंदर की हवा नहीं है माध्यम होना चाहिए और माध्यम में हवा ना होने के कारण हवा ना होने के कारण हमको घंटी की आवाज सुनाई नहीं देती है तो इस प्रयोक से ये सिद्ध होता है कि ध्वनीज अंचरण के लिए माध्यम की क्या होती है आविश्यत्ता होती है अब हम पढ़ेंगे तरंगों के प्रकार तरंगे दो प्रकार की होती है अनुदैर्ध तरंगे और एक प्रकार होता है अनुदैर्ध तरंगे कि तो जो अनुदैर्ध तरंगे है वो जो ध्वनी तरंगे है इसका एक उधारन है जो ध्वनी तरंगे है वह वास्तव में कौन शी करूंगे है अनुदहर तरंग में संपीडन और विर्लन बनते हैं और इसमें जो माध्याम के कण होते हैं वो उसी दिशा में जाते हैं उसी दिशा में जिस दिशा में तरंग चलती है देखिए यहाँ पर संपीडन और विरलन यह देखिए यह है संपीडन यह क्या है विरलन और फिर से यह क्या हो गया संपीडन और इस प्रकार यह विरलन और यह संपीडन बनते हैं तो इसमें माध्यम के जो कण है वो तरंग की दिशा में ही क्या करते हैं गती करते हैं तरंग की दिशा में गाते हैं और अनुप्रस्त तरंगों में जैसे देखना आप कभी जल में उठी हुई तरंग है इसका एक उधारण है तरंगें आप कभी जल में पत्थर फैंकिये तो आप देखिएंगे कि जल में इस प्रकार की यह तरंगें उत्पन हो जाती हैं तो यह तरंगें मालों यहां से गती करती है इस प्रकार यह यहां पर जाती है और फिर एक निश्चे समय के बाद यहां पर आती है और फिर से पुनें यहां पर आती है तो यह दूरी यह स्थान है और यह बी स्थान है तो यह तरंग यहां से चल रही है और बापस निश्चे आ रही है और उपर आ रही है तो यह दोलन करती है यह कहलाता है पून दोलन अपने इस्थान पर आना यहां पर यह एक पून दोलन यहां पर भी देखिए एक पून दोलन हो रहा है एक संपीडन बनेगा और एक क्या बन जाएगा यह बिरलन पूरा एक संपीडन और एक बिरलन यह पून हो गया दोलन कहलाता है यहां पर भी एक पूरा श्रंग बना और ये नीचे वाला हिस्सा क्या कहलाता है गर्थ और ये उपर वाला हिस्सा क्या कहलाता है श्रंग जब एक श्रंग बने और एक गर्थ बने तो हम उसको एक उन दोलन कहते हैं तो इसमें क्या होता है कि जो माध्यम के एकंड है वो दिशा के दिशा तो यह है तरंग बहने की उसके लंबवद कंपन करते हैं लंबवद समझ रहे हैंगा आप आप ईसा उपर और नीचे यहाँ ना अबवा धूबवद करते हैं तो यह तरंग यह धो प्रकार की हो गई अन प्रकार लहर बनती है यह तरंगे कौनसी हुई अनुप्रस्त तरंगे हुई अब हम पढ़ेंगे तरंग से संबंदित कुछ परिभाशा हैं तरंग के अभी लक्षन तो एक बहुत महतुपूर्ण इसमें परिभाशा आती है तरंग देर्द क्या है हमने आपको अभी बताया चाहे अनुदेर्द तरंग हो चाहे अनुप्रस्त हो अनुप्रस्त में देखिए एक श्रंग और एक गर्थ बनता है एक श्रंग दो श्रंग बन गए इनके बीच की दूरी ले लीजिया या दो गर्थ के बीच की दूरी ले लीजिये तो एक दोलन पूरा हो गया यहां से पूरा एक दोलन हो गया तो एक दोलन पूरा करने में तरंग जितनी दूरी टाय करती है उसको हम क्या बनते हैं तरंग दैर्द को हम एक अक्षार इंगलिश का लेम्डा लेम्डा से प्रदर्शित करते हैं यह एक प्रकार की दूरी है तो इसका जो मात्रक होता है वो होता है मीटर क्या होता है तो आप फिर से समझे कि एक दोलन में तरंग द्वारा जितनी भी डूरी तई की जाती है एक दोलन समझ गए ना ये अनुप्रस्त तरंगों में एक शरंग बना और एक ये डर्त बना और एक शरंग तो ये शरंग से पूरा यहां तक एक दोलन कहलाता है इसको लेम्डा से प्रदर्शित करेंगी फिर दूसरी परिभाशा है आवरती आवरती मतलब होता है कि जब कोई वस्तु दोलन करती है तो एक सेकंड में जैसे आप देखिए यह है यह मालो हमने समय लिया एक सेकंड अनुप्रस तरंगों में जितने दोलन होंगे एक सेकंड में मालो यहां पर यह देखिए पूरा एक शरंग दो शरंग बन गए तो जितने दोलन कून होते हैं वो संख्या को हम क्या वलते हैं आवरती और इसे हम ग्रीक अक्षर है निउ। इसको ऐसे प्रदर्शित करें गे यह हैं इसको ग्रीक अक्षर निउ से प्रदर्शित करते हैं तो एक सेकिंड में तो आवरती क्या होगा एक सेकेंड में हम जितने भी कमपन पूरा करेंगे आवरत ही बराबर कमपन या इसको हम लिख सकते हैं दोलन दोलन भी लिख सकते हैं दोलन और समय समय यहाँ पर कितना लिखा हमने एक सेकेंड तो और जो आवरती का मात्रक है वो हर्ड नामक वेज्ञानिक ने बताया था उन्हें के नाम पर आवरती का मात्रक हर्ड कहा जाता है यह बहुत आयम्पी और हमीशा पूछा जाता है कि आवरती का मात्रक क्या है तो एक कंड दौरा एक सेकंड में समय देखिए एक सेकेंड में जितने भी पूर्ण दोलन होते हैं उस संख्या को क्या बोलेंगे आवरती इसे हम न्यू अक्षार ग्रीक अक्षार न्यू से प्रदर्शित करते हैं अगला जो शब्द आएगा धोनी से संबंदित आवर्त काल आवर्त काल एक प्रतार का तो तरंग द्वारा एक पूर्ण दोलन करने में जितना समय लगेगा उसको हम आवर्तिकाल कहेंगे इससे हम टैपिटल टी से प्रदर्शित करते हैं और इसका जो मात्रक है आवर्तिकाल का वो है सेकेंड अगली परिभाश्या है आयाम जब कोई भी माध्या में कंपन करते हैं दौलन करते हैं तो एक निश्चित दूरी तक क्या करते हैं गमन करते हैं उसके बाद पुनाय अपनी अवस्ता में आते हैं फिर दूसरी दिशा में गमन करते हैं तो अपनी मूल इस्थिति के और जितना अधिक से अधिक उसका विस इसको हम थोड़ा सा हिला देंगे, तो ये धागा क्या होगा, अपनी यहां से यहां गती करेगा, तो उसने इतनी दूरी तय की, ये, और कुछ समय पश्चात वो इस दिशा में गमन करेगा, आपने जूला देखा, इस प्रकार ये, ये, तो ये, जितना ये दूरी तय कर रहा यह उसका क्या कहलाएगा आयाम इसको हम एसे प्रदर्शित करेंगे एसे दर्शाएंगे और यह भी एक प्रकार की क्या है दूरी ही है तो इसका भी मात्रक मीटर में प्रदर्शित कर सकते हैं यह हो गया आवर्तकाल और आयाम अब हम पढ़ेंगे तरंग वेग वैसे भी हम पढ़ चुके हैं कि एक सेकेंड में तरंग दौरा जितनी भी दूरी तै की जाती है एक सेकेंड में चली गई दूरी को क्या बोलेंगे तरंग वेग इसका हम सूत्र लिख सकते हैं वेज भी लिख सकते हैं इसको और चाल भी लिख सकते हैं एक सेकेंड में जितनी दूरी क्या की गई है तै और समय समय मालो हमने यहां ले लिया एक सेकेंड तो यहां पर तो यहां पर तरंग वेग का मातरक होगा मीटर प्रती सेकेंड तो यह कहलाता है तरंग वेग अब ध्वनी का वेग आवरती और तरंग देर्थ में संब्द वेग को प्रदर्शित करते हैं वीग से और आवरती को प्रदर्शित करते हैं न्यू से और तरंग देर्थ को प्रदर्शित करते हैं लेम्डा से तो जो तीनों में संबंध है वो है वी बरावर म्यू और गुनित लेमडा ये तीनों में क्या है संबंध है तो तरंग वेक बरावर आवरती गुनित तरंग देर ये प्रश्ण भी आता है कि तीनों में क्या संबंध है अभी हमने अनुप्रस्त और अनुधर तरंग के बारे में पढ़ा था यहां पर देख सकते हैं जो अनुप्रस्त तरंगे होती है ये इसमें संपीडन और विरलन बनते हैं और अनुधर तरंग इसमें श्रंग और गर्त बनते हैं और इसमें छोनध में संपीडन और विरलन बनते हैं तो अनुप्रस्त तरंगें जो माध्यम कें होते हैं वह भी। होते हैं लंबबबοत क्या होते हैं कि रम बथिदी करते हैं और इसमें श्रंड यह श्रं और यह गर्तबनते हैं यह जो तरंगे है अनुपर्षRIA जो ठोस द्रव और चैसे इनकी उपन्सक्राइब पर है dewत बनी होती है और तरंगे संच्रेत होती है तो उस समय दाब और घनत में कोई परिवर्तन नहीं होता और अनुदैर तरंगों में यह होता है माध्यम के जो कण है वो इसी दिशा में क्या करते हैं दोलन करते हैं और इसमें संपीडन यह आप देखिए संपीडन और घिलन बनते हैं और ये ठोस, द्रॉग और गैस तीनों अवस्थाओं में उत्पन्ण हो सकती हैं और इनके जब संच्रेत होती है तो इनके दाप और घनत्व में परीवरतन होता है देखें यहां दाव अभी है यहां दाप कम है इस प्रकार यह दौनों में क्या हो गिया अंतर आप यहां पर इनका चित्र भी बना सकते हैं। आप देखिए इस से संबंदित इस पार्ट से संबंदित कुछ प्रश्ण आते हैं। जैसे अनुप्रस्त और अनुधहर तरंगों में अंतर ये बहुत महत्पून प्रश्ण है। तरंग वेग ये तरंग वेग आवरत्ति और तरंग देर्द में क्या संबंध है ये भी आपको बतलाना है धन्नवाद बच्चों